मैं प्रभु का धनेवाद देता हूँ, इस सुबह के समय प्रभु के चर्णों में आने का प्रभु ने मौका जो दिया है, आईए आज के वचन मनन के लिए मत्तिरचित सुसमाचार उसका नौवाद ध्याय 27 से 31 तक वो भाग को जरा पड़ें। जब येशु वहाँ से आगे बढ़ा, तो दो अंदे उसके पीछे ये पुकारते हुए चले, हे दाउद की संतान, हम पर दया कर। जब वो घर में पहुंचा, तो वे अंदे उसके पास आए और येशु ने उनसे कहा, क्या तुम्हे विश्वास है, कि मैं ये कर सकता हूँ। उन्होंने उससे कहा, हाँ प्रबू, तब उसने उनकी आँखे चूख कर कहा, तुम्हारे विश्वास के अनुसार तुम्हारे लिए हो, और उनकी आँखे खुल गई, येशु ने उन्हे चिता कर कहा, सावधान कोई इस बात को ना जाने, पर उन्होंने निकल कर सारे फैला दिया, हम इस घटना में देख रहे हैं कि किस प्रकार प्रबू येशु ने दो अंदों को चंगा किया, जब प्रबू येशु इस संसार में सेवा कर रहे थे, तो कई अजीब काम प्रबू ने किये, लेकिन वो सब घटनाएं परमेशर के पवित्रवचन में बाइब सर्वशक्ति मान ने मनुश्य रूपधारन नहीं किया, लेकिन जो लिखिवी घटनाएं पवित्र बाइबल में हैं, संग्षित में कुछ बातें ही लिखिये ताकि उनके द्वारा हमें कुछ सबक सीखने हैं, हमारी आत्मी को नती हो सकें, सुर्ग ने हमें कुछ सपष्ट संदेश देना है, इधर हम देखते हैं कि कैसे दो अंदे प्रभु येश्य के पीछे आ रहे हैं जब वो उस दिन की सेवकाई करकर विश्राम के लिए जा रहे हैं, और सबसे मुख्य बात उनकी प्रार्थना को जरा ध्यान दे कि किस प्रकार वो प्रभु येश्य को बुल करके बुला रहे हैं, उन्हें मालुम है, इसराइल कौम को मालुम है कि आने वाला मसिया दाउद के वंश में आएगा, जरा देखे इतनी भीड प्रभु के साथ चलती है, उन्होंने प्रभु के अजीब कामों को देखा, लेकिन वो कभी पहचान नहीं पाए कि ये शु कौ ताकि वो उन्हें चीजों को देख सके जो पड़े लिखे समझदार देख नहीं पाते थे, और ये अंदे प्रभु के दया के लिए बिंती कर रहे हैं, क्योंकि उनका जीवन अंदकार से भरा है, जीवन के कई सुविदाओं को अनुभव नहीं कर पा रहे हैं, ध्यान दे, परमेशन ने जो हमें आंखे दिये, वो हमारे जीवन में कितना मुख्य, कितना मुख्य भाग उनका है, हम कई बार अपनी आंखों की इतनी कदर नहीं करते हैं, क्योंकि हमारी आंखे ठीक हैं, जरह रोशनी चले जाए, तब मालुम चलेगा, ये आंख की कीमत क्या है, ये दो अंदे प्रभु के पीछे चल रहे हैं, रोते हुए, दया की बिंती कर रहे हैं, प्रभु ने उनकी पहली पुकार को जरूर सुना होगा, लेकिन जवाब नहीं दिया, क्योंकि उनके विश्वास की परक है, ये दो अंदे चंगाई के लिए मांगने बिंती नहीं कर रह उन्हें मालुम है, कि अगर मसिया उन पर करुणा करेगा, तो उनका जीवन हमेशा के लिए बदल जाएगा, प्रभु येश्व उनसे पूछते हैं, क्या तुमें विश्वास है कि ये काम मैं तुमारे लिए कर सकता हूँ, और वो कहते हैं, जी, ये उनके विश्वास का के सामने प्रकटी करन है, प्रभु येश्व ने उनके आँखों को छुआ, कारण वो स्पर्ष उन्हें तसली देता है, और उसके बाद उनके इच्छा के अंसार, उनके रिदे की तमुना के अंसार उनको चंगा भी किया, जरा देखे प्रभु येश्व उन्हें किस तरह प्रोटसाहित करते हैं, कि उनके विश्वास ने उन्हें चंगा किया है, वो है स्वर्गे पिता का फ्रेम। प्रभु येश्व भीड को देखकर तरस खाये क्यूंकि भीड इस प्रकार एक चरवाहे के बिना भटकी हुई भेडों के समान थे, कितने बार तरस खाये, और ज और तरस खाते क्यूंकि वो अंदे हैं, अंदकार में पड़े हैं, और विश्राम के स्थान के लिए तरस रहे हैं, जरा एक शन हम अदन बगीचा की और जाएं, जिदर आदम और हुआ एक समय परमेश्वर के उपस्तिती के वो स्वर्ग के अनुभव को बगीचे में अनु प्रकार के पाप की दुनिया में खो गए, और इंसान आज भी प्रकाश की तलाश में हैं, लेकिन जो दया की बिंती करता है, प्रभू उसको चंगाई भी देता है, आईए हम प्रभू को धन्यवाद दें, क्योंकि स्वर्ग ने हम पर करुना किया, हमारी आत्मिक आंखे ख दुनिया में वापस ना जाए, जो हमें प्रभू से दूर करें, वरन हम प्रभू की और प्रकाश में अपना जीवन बितायक प्रभू उसके लिए हमें मदद करें, आईए हम प्राथना करें, हमारे अनुग्रेकारी देलुपिता हम आपका धन्यवाद देते हैं, इस अच् उपस्तिती के लिए धन्यवाद, सुर्गे बातों को देखने और समझने के लिए अपने हमारे मन और आंखों को खोला, इसके लिए धन्यवाद, प्रभू इस प्रकाश में चलने के लिए हम एक एक को मदद कर, हमारे जीवन दूसरों के लिए आशिष का कारण हो, सब महिम आप ही को देते हैं, ये शुमसी के मदु नाम से मांगते हैं, आमेन, हमारे प्रभू का आग्मन नस्दीख है प्यारे अजीजों कितने सो भागेश आलिये हम, कि प्रभू ने हमारी आत्मिक आंखों को खोल दिया, आईए, खुशी के साथ, दृड कदमों के साथ, हम अपन दौड को पूरा करें, प्रभू हम सब को बहुत आयत में आशिश दे, माराना था.